Welcome back to my channel. I am Krishna. Happy Diwali to all of you. अभी दिवाली आ रही है और आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही अच्छे अच्छे दिए जो कि आप लास्ट ईयर के यूज्ड दिए से इजीली बना सकते हैं। बहुत ही अच्छे अच्छे वैक्स के और ऑयल के दोनों मैंने बताए हैं, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उससे बना सकते हैं। मार्केट में बहुत ही एक्सपेंसिव मिलते हैं, लेकिन हम उसे घर में इजीली बना सकते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बहुत ही चीप रेट में बन जाते हैं। सो, और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको मेरे दिए कैसे लगे, क्योंकि ये बहुत ही इजीली बन जाते हैं और बहुत ही फैंसी लगते हैं और बहुत ही अच्छा लुक देंगे आपके दिवाली में। सो, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको मेरे दिए कैसे लगे और, और होम डेकोर जैसा लगेगा वो। सो, बहुत ही चीप रेट में बन जाएगा जो कि बाहर बहुत एक्सपेंसिव मिलता है। सो, आप इजीली बना सकते हैं और अपने दिवाली में आप सेविंग भी कर सकते हैं ऐसे ही दिए घर में बना के, जो कि मैं आपको बताऊंगी लास्ट ईयर के यूज्ड दिए से बहुत अच्छे अच्छे तरीके के फैंसी दिए के, वो भी बहुत ही जल्दी और बहुत ही क्रिएटिविटी से। सो गाइस, सो अगर आप मेरे चैनल में नए हैं और अभी तक के आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप मुझे Instagram में फॉलो करना चाहते हैं सो उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आप मुझे चाहे तो मुझे Instagram में फॉलो कर सकते हैं। So people, if you like my video, do like, share and subscribe my channel. So without wasting much time, let's get started.
Fancy दिए बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक कार्डबोर्ड, जो कि मैंने सर्कल शेप में काट लिया है और उसके ऊपर फेविकॉल लगा लिया है। और उसके ऊपर अब मैं लगाऊंगी सर्कल शेप की शीट, जो कि बहुत ही हार्ड है, आपको भी इसे हार्ड ही लेना है। Then आपको इसे अच्छे तरीके से प्रेशर लगा के अच्छे से चिपका देना है, जैसे मैं कर रही हूँ, जिससे ये अच्छे से चिपक जाए। Then मैं यूज्ड दिया लूँगी जो, जो कि लास्ट ईयर का है, because अभी न्यू दिए नहीं आए हैं, सो मैं यही वाला यूज़ करूँगी। आप इसे भी अच्छे से क्रिएटिव बना के यूज़ कर सकते हैं जो लास्ट ईयर का हो। Then मैं क्या करूँगी, इसे अच्छे तरीके से पेंट कर दूँगी। मैं इसे ग्रीन कलर से पेंट कर रही हूँ, आपको जो भी अच्छा कलर लगे आप उसे अपनी फेवरेट कलर से कर सकते हैं। सो देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। मैंने इसके अंदर थोड़ा सा फेविकॉल ऐड किया है। अगर आप चाहे तो आप कर सकते हैं या फिर नहीं करना चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। देन देखिए आपको ऐसा स्मूथली करते जाना है पेंट। देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारा दिया। देन आपको शीट लेनी है और मैंने कलरफुल स्पून्स ली है। अगर आपको ये ना मिले तो आप इसे पेंट कर सकते हैं, बट मुझे कलरफुल स्पून मिल गई तो मैंने इसे ले ली। और आपको स्पून के ऊपर का पार्ट कट करके लेना है और आपको नीचे का पार्ट बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, उसे भी संभाल के रखना है। देन हम क्या करेंगे, दिए को बीचों बीच सेंटर में चिपका देंगे। देन हमारे जो कलरफुल स्पून है वो अच्छे तरीके से ऐसे लगा देंगे जैसे मैं लगा रही हूँ। देखिए बहुत अच्छा लगता है ये बनने के बाद, और कलरफुल तो बहुत ही अच्छा लगता है। ऐसा सोपीस जैसा लुक आएगा ये बनने के बाद और आप इसे इजीली बना सकते हो। देखिए जैसे मैं अलग-अलग कलर के कर रही हूँ, आप अगर चाहे तो कोई भी अलग कलर से कर सकते हैं या फिर ग्लिटर वाले स्पून से कर सकते हैं। मुझे कलरफुल स्पून मिल गई सो मैंने वही परचेस कर ली। अगर आप चाहे तो लेके ग्लिटर या फिर कोई भी कलर से कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग। देन देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, आपको भी इसी तरीके से अच्छे से फ्लावर के जैसे इसे अच्छे से कवर कर लेना है। आपको थोड़ा सा भी पार्ट नहीं छोड़ना है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। जब ये दिया जलेगा तब ये और भी प्यारा लगेगा। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। आपको इसे थोड़ी देर के लिए सूखने के लिए रख देना है। देन देखिए मैं इसके अंदर डालूंगी ऑयल। आपको टू स्पून फोर स्पून जितना भी डालना है अपने दिए के अकॉर्डिंग इसके अंदर ऑयल डाल दीजिए और देन आप इसे किसी भी जगह पे जला दीजिए। रंगोली के बीच में तो ये बहुत ही प्यारा लगेगा, सो आप उसे वहाँ पे जला सकते हैं। सो, अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट दिया। नेक्स्ट दिए के लिए सबसे पहले मैं इसे पेंट कर दूंगी, जो कि दिए के ही कलर से करूंगी बिकॉज़ बहुत ही अच्छा लगता है ये कलर मुझे। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कलर से कर सकते हैं, मुझे ये अच्छा लगा सो मैं ये कलर से कर रही हूँ। आपको फेविकॉल ऐड करना है तो कर सकते हैं, नहीं तो नहीं भी कर सकते हैं, बट मुझे फेविकॉल ज़्यादा अच्छा लगता है सो मैं इसके साथ मिक्स करके लगाती हूँ। सो, सो जैसे मैं लगा रही हूँ आपको भी ऐसे ही लगाना है, इसका लुक बहुत ही अच्छा आएगा। देन मैं क्या करूँगी, इसकी जो नीचे की शीट है मैं इसे भी अच्छे से पेंट कर लूँगी, इसका भी बहुत अच्छा लुक आएगा। देखिए मैंने अच्छे तरीके से शेडेड कर रही हूँ, मैं अलग-अलग कलर मैंने ले लिए हैं और अच्छे तरीके से कर रही हूँ। मुझे ऐसा बहुत ही अच्छा लगता है। सो मैंने पहले ब्राउन और पिंक को मिक्स किया और देन अब मैं पिंक पिंक करूँगी पूरा, ये बहुत ही अच्छा लुक आएगा। देखिए अब, और मैं पूरा डार्क डार्क नहीं करूँगी, मेरे को थोड़ा सा ऐसे शेडेड टाइप का ही अच्छा लगता है, सो मैं ऐसे ही करूँगी। सो मैं जल्दी से कर लेती हूँ इसे पेंट।
सो, देखिए अब मेरी शीट अच्छे तरीके से पेंट हो गई है। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए सूखने रखूँगी। सो, देखिए ये सूखने के बाद बहुत अच्छी लगेगी। Then मैं इसके ऊपर लगाऊँगी थोड़ा सा ग्लिटर पेंट, जिससे ये और अच्छा लुक देगा। अगर आपके पास ये अवेलेबल हो तो लगाइए, नहीं तो ये भी ऑप्शनल है। सो, मैं भी इसे पूरे अच्छे तरीके से पेंट कर देती हूँ। सो, देखिए हमारा दिया भी अच्छे तरीके से सूख गया है और हमारी शीट भी अच्छे तरीके से सूख गई है। Then मैं इसे मेज़र कर लूँगी कि कितने डिस्टेंस में आएगा ये। देखिए, और अब मैं क्या करूँगी, दिया लूँगी और इसके अंदर अच्छे तरीके से वैक्स भर लूँगी। पहले जो मैंने दिया बनाया था वो ऑयल वाला था, इस बार मैं वैक्स से बनाऊँगी। मैंने जो नॉर्मल कैंडल आती है उसे अच्छे तरीके से मेल्ट किया, then उसके अंदर एक क्रियॉन आता है ब्लैक कलर का, वो डाल दिया। सो मेरा जो वैक्स है वो पूरा ब्लैक कलर का हो गया। Then इसके अंदर मैं डालूँगी रोप, जो कि मुझे पहले वाली जो मैंने ली थी वाइट कलर की वैक्स कैंडल, उसके साथ मुझे मिली थी। सो, उसका यूज़ मैं यहाँ पे कर लूँगी। Then मैं एक सर्कल बनाऊँगी फेविकॉल का। देखिए जैसे मैं बना रही हूँ, आपको भी इसी तरीके से अच्छे से बनाना है। एंड then मैं सेकेंड लेयर बनाऊँगी, because जो स्पून है उसका जो नीचे का पार्ट है वो बहुत ही लंबा लंबा रहता है। सो मैंने यहाँ पे टू सर्कल्स किए हैं। Then देखिए आपको ऐसे ही कलरफुल लेनी है स्पून, ऐसे मिल जाए तो, नहीं तो आप इसे पेंट कर सकते हैं। Then मैं इसे अलग-अलग कलर से ऐसे लगाऊंगी। ये बनने के बाद बहुत ही अच्छा लगेगा। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना है और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये कैसा लगा। सो आपको ऐसे ही लगा देना है जैसे मैं लगा रही हूँ।
देखिए मेरी कैंडल फाइनली अच्छे से बन गई। सो, आइए बनाते हैं हमारी अच्छी सी एक वाटर candle. वाटर कैंडल बनाने के लिए मैंने एक फैंसी ग्लास लिया है। आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो ले लीजिए। मैंने कांच का ग्लास लिया है, आपको जो भी लेना है ले लेना, बट प्लास्टिक का मत लेना because वो मेल्ट होने का डर रहता है। देन उसके अंदर मैं डालूँगी एक चम्मच ग्लिटर। मैंने यहाँ पे रंगोली वाला ग्लिटर यूज़ किया है, आप चाहे तो कोई भी ग्लिटर यूज़ कर सकते हैं। देन मेरे पास कुछ स्टोन थे, मोती, गोल्डन मोती, कौड़ी, आपके पास जो भी स्टोन अवेलेबल हो आप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा लगता है, देखिए अभी कितना अच्छा लग रहा है। देन मैं इसके अंदर क्या करूँगी, थोड़ा सा लूँगी पिंक कलर। देखिए आपको इतना सा लेना है और अपनी वाटर कैंडल के अंदर अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। मैं थोड़ा सा ग्रीन कलर भी लूँगी क्योंकि ये बहुत ही अच्छा लगेगा। सो देखिए अब इसे मैं अच्छे से डाल के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, इसका कलर धीरे धीरे आएगा। देखिए थोड़ा सा कलरफुल हो रहा है। आपको भी ऐसे ही करना है जैसे मैं कर रही हूँ। अब थोड़ा सा ब्लर टाइप का हो गया, पहले पूरा ट्रांसपेरेंट था, अब ये थोड़ा सा पिंकिश हो गया है। देखिए देन मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर दूँगी with the help of spoon. और इसके अंदर अब मैंने इसके अंदर थोड़ा सा ब्लू कलर भी डाला है, देखिए कितना अच्छा लग रहा है। देन मैं इसके अंदर अच्छे से डालूँगी ब्लू कलर। मैं देखिए जो स्पून का पीछे वाला साइड है उसके अंदर अच्छे से डाल के नीचे जाके अच्छे से आपको इसे मिक्स कर देना है। देखिए टू लेयर बन जाएगा ये, ऊपर थोड़ा सा पिंकिश रहेगा और नीचे ब्लू रहेगा। और ये लाइट बंद हो गई तो बहुत ही अच्छा लगेगा, पूरा ब्लू ब्लू अलग ही कलर आएगा इसका। सो देखिए आपको ऐसे कर लेना है। देन मैं इसके अंदर डालूँगी टू स्पून्स ऑफ ऑयल। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ऑयल ले सकते हैं, मस्टर्ड ऑयल लीजिए या फिर कोई भी ऑयल लीजिए, ये कोई भी ऑयल में अच्छे से जल जाता है। देखिए देन मैं इसके अंदर क्या करूँगी, एक प्लास्टिक लूँगी, जो कि मुझे कोई भी हार्ड प्लास्टिक आपके पास होगा अच्छे से मिल जाएगा आपको कहीं भी। सो देन मैं क्या करूँगी, इसे फोल्ड करूँगी सर्कल में और इसका जो कॉर्नर है वो अच्छे तरीके से काट, जिसकी हेल्प से मैं इसके अंदर बातें डाल सकूँ मेरी। देखिए जैसे कर रहे हैं। देन आपको अच्छे से इसे कवर कर लेना है ताकि आपकी आपकी जो जलाने का पॉइंट है वो नीचे ना जाए। देखिए देन आपको इसके बीच में डाल देना है। देन देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये, मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। एंड देखिए कितना अच्छा लग रहा है जब लाइट बंद है तो। और देखिए ऊपर थोड़ा सा पिंक शेड आ रहा है और नीचे हमने ब्लू कलर डाला था तो ब्लू कलर नीचे ही है। बहुत ही प्यारा लग रहा है गाइस। आप वाटर कैंडल घर में ज़रूर बनाएं, ये बहुत ही क्रिएटिव लगता है और इजीली बन भी जाता है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, ऑयल की लेयर अच्छे से दिख रही है। और सो नेक्स्ट दिया बनाने के लिए सबसे पहले हमने लेनी है एक शीट जो कि हमने सब दिए में ली है। देन अब हमें लेना है एक दिया जिसे मैंने ब्लैक कलर से पेंट कर लिया है। देखिए देन आपके घर में एक पुरानी मोती की माला तो होगी ही, ये हर इंडियन हाउस में होती ही है। अगर नहीं होगी तो मम्मी से मांग लेना क्योंकि उनके पास तो होगी ही। देन हम इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा फेविकॉल लगाएंगे और इसे गोल गोल अच्छे तरीके से लगा देंगे। देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ, मैंने थोड़े बिग मोतीज लिए हैं। अगर आपके पास छोटे मोती अवेलेबल हो सो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। देन देखिए मैं कैसे इसे लगा रही हूँ, पहले फेविकॉल लगाएंगे देन मोती की माला लगाएंगे जिससे ये अच्छे तरीके से चिपक जाए। देखिए देन हम इसे सेकंड लेयर करेंगे। देखिए मैं जैसे कर रही हूँ, बिकॉज़ ये बहुत ही स्लिपी रहते हैं तो बहुत ही ध्यान से करना, नहीं तो ये अच्छे से स्टिक नहीं होंगे। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, आपको भी ऐसे ही करना है। आपको अच्छे तरीके से गोल गोल, देखिए बहुत ही मेहनत है ये काम में, बट ये बनने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है। सो आपको ऐसे लगा लेना है जैसे मैं लगा रही हूँ। देन आपको इसके एंड को भी अच्छे तरीके से फेविकॉल की हेल्प से अच्छे से सिक्योर कर लेना है। देन मैंने एक अलग से मोती वहाँ पे चिपका दिया है ताकि ये निकले नहीं। सो देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये, आप भी इसे बना सकते हैं। देन मैं क्या करूँगी, इसे अच्छे तरीके से प्रेस कर लूँगी जिससे ये अच्छे तरीके से एक लेवल में हो और बिल्कुल भी निकले ना। सो देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, थोड़ा सा ऊपर आ जाता है लेकिन आपको अपने हैंड की हेल्प से करना पड़ता है। देन मैं इसके ऊपर लगाऊंगी ग्लिटर। सबसे पहले मैंने फेविकॉल लगाया था इसके कॉर्नर में, देन मैं इसके ऊपर लगाऊंगी ग्लिटर। सो जब हमारा दिया जलेगा तो इसके ग्लिटर बहुत ही शाइन करेंगे और इसके अंदर भी मैंने थोड़ा सा ग्लिटर डाल दिया है। अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो फिर वो आपकी मर्ज़ी। देन मैं इसे अच्छे तरीके से जला दूंगी। सो देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये। ये लाइट बनोगे तब इसके ग्लिटर बहुत अच्छे तरीके से शाइन होते हैं। Happy Diwali to you and your family and thank you for watching.